हे गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ डिफरेंट तरीके से बनने वाली lauki ki sabji, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपके घर में भी कोई नाटक करता है lauki ki sabji खाने में, तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम lauki ले ली है। उसे अच्छे से वॉश करने के बाद मैं उसे छिल रही हूँ। अभी आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने छिल लिया है। तो दो टुकड़ों में कट करके हम बीच से भी उसे कट कर लेंगे। और ये जो lauki है वो पकी हुई नहीं होना चाहिए इस रेसिपी में, क्योंकि पकी हुई lauki के बीज कड़क हो जाते हैं तो वो अच्छी नहीं लगेगी। तो बस इसी तरह से मैं सारी lauki को कट कर लेती हूँ। और आप देखेंगे कि मैंने सारी lauki को कट कर लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और उसी के साथ तीन चम्मच बेसन ले रही हूँ मैं। और ये जो हम नॉर्मल घर पे खाते हैं उसी चम्मच से मैंने लिया है। सबको डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और अभी आप देख सकते हैं lauki में अच्छे से ये मिक्स हो गया है। तो पाँच मिनट तक हमें इसको ऐसे ही रख देना है। दूसरे साइड मैंने यहाँ कढ़ाई ले ली है और उसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच तेल, क्योंकि हम lauki को शैलो फ्राई करेंगे। अगर आप डीप फ्राई करना चाहते हैं तो डीप फ्राई कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा तेल आप ज़्यादा ले लीजिएगा। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा उसमें हम lauki डाल देंगे। और lauki को हमें अच्छी तरह से तलना है जब तक कि ये अच्छे से गल ना जाए। ऐसा करने से हमारी lauki ki sabji का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आने वाले मेरे सारे वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। lauki को इसी तरह चलाते हुए मुझे पाँच से छः मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि lauki भी अच्छे से गल गई है। तो बस सारी lauki को हम निकाल लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा ऑयल इसमें है यानी कि तेल, उसको हम कढ़ाई में ही रहने देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने निकाल लिया है सारी lauki को। और उसी तेल में मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग, और एक बार हम उसे सौटे कर देंगे यानी कि चला देंगे। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें दो मीडियम साइज़ प्याज, जिन्हें मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था, उन्हें हम थोड़ा सा चलाएंगे। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च, जिन्हें भी मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था। तो दो से तीन मिनट तक हमें ऐसे ही चलाना है क्योंकि प्याज में ज़्यादा पानी होता है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, ये मैंने लिया है दो चम्मच। गैस की फ्लेम हमें इस टाइम लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे ये जल जाएंगे। कलर चेंज होने तक हमें इसी तरह इनको चलाते रहना है।
और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटर की प्योरे। ये मैंने तीन टमाटर लिए थे, उनको मिक्सी में पीस लिया और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहें तो इसकी जगह दही भी ले सकते हैं। अब मैं इसमें सूखे मसाले मिला रही हूँ, तो उसके लिए मैंने ले ली है आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और आधी चम्मच ही मैंने धनिया पाउडर लिया है। स्वाद अनुसार नमक और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम हमारी लो ही रहना चाहिए, नहीं तो मसाला जल जाएगा। तो बस इसी तरह हमें चलाते रहना है एक मिनट तक। और उसके बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ मैंने टमाटर वाली कटोरी में ही पानी लिया है और थोड़ा सा मैं ग्लास से डाल रही हूँ, यानी कि टोटल मैंने एक चौथाई कप पानी डाला है ताकि जो मसाला है वो नीचे चिपके नहीं। और बस लो फ्लेम पे हमें मसालों को अच्छी तरह से भुनना है। लो फ्लेम पे मसाले में एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है और साथ में सब्जी का टेस्ट भी बढ़ जाता है। अब हमें इसको ढक के रख देना है पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर। यहाँ आप देखेंगे कि पाँच मिनट हो गए हैं तो हम ढक्कन को हटा लेते हैं और आप देख सकते हैं ऊपर कैसे तेल आ गया है, मतलब हमारा जो मसाला है वो अच्छे से भुन गया है। अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। मसालों में से बहुत ही अच्छी से खुशबू आती है जब ये लो फ्लेम पे पकता है तो। और अब हम इसमें मिला देंगे हमारी लौकी जो हमने साइड में निकाली थी। एक बार मैं फिर से आपको याद दिलवा दूँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो के लिए। तो आप देख सकते हैं मैंने ग्रेवी में अच्छी तरह से लौकी को मिक्स कर लिया है। तो बस दो मिनट तक हमें ऐसे ही उसको मिक्स करना है। और उसके बाद मैं यहाँ ले रही हूँ एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। इससे सब्जी में टेस्ट बढ़ जाता है, साथ में खुशबू भी बढ़ जाती है। और अब मैंने लिया है थोड़ा सा पानी। आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो बस अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब हमें इसको ढक के रख देना है वापस से पाँच मिनट के लिए, ताकि सारे मसाले इसमें अच्छी तरह से मिल जाएं और सब्जी का टेस्ट बढ़ जाए। तो यहाँ पाँच मिनट हो गए हैं और हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। तो बस मिक्स कर देंगे अच्छे से और मसालों की बहुत ही बेहतरीन सी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप पनीर की सब्ज़ी खाना भूल जाएंगे अगर आपने घर में इस सब्ज़ी को ट्राई किया तो। बस लास्ट में हम थोड़ा सा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे और आप इसे रोटी के साथ, नान के साथ, जिसके साथ भी खाएंगे आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो आप ये रेसिपी को ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। तो चलिए अब हम इसको कर लेते हैं सर्व। तो मैंने यहाँ ले लिया है एक सर्विंग बाउल और उसमें हम सर्व कर लेंगे। आप भी ये laukikisabji घर पे ज़रूर बना के देखिए, आप सबको बहुत पसंद आएगी। और मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।